हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study Technique में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कार्बन एवं उसके यौगिक, अर्थात कार्बन किसे कहते हैं और उसके यौगिक कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों इसके पहले थोड़ा सा आपके D.El.Ed 2019 के थर्ड सेमेस्टर के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। दोस्तों जैसा कि देखा जा रहा है कि पीएनपी के द्वारा कोई निर्णय नहीं लिया जा रहा है, तो संभावना यही लगाई जा सकती है कि पेपर आपका होगा, क्योंकि पीएनपी प्रमोट करने का कुछ नाम ही नहीं ले रहा है। तो ये समझ लीजिए आप लोग, मान के चलिए कि आपका पेपर होगा, पेपर आपका नहीं प्रमोट किया जाएगा। और अगर आप तैयारी नहीं कर रहे हो तो तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये थर्ड सेमेस्टर है और थर्ड सेमेस्टर में अगर एक भी बैक लग गया ना, आने वाली वैकेंसी से बाहर हो जाओगे। और आने वाली वैकेंसी से बाहर हो जाओगे तो समझ लीजिए कितना आपको झेलना पड़ेगा, कितना पीछे। आप सोच रही जो 2018 बैच के लोग हैं जिनका बैक लगा, एक भी थर्ड सेमेस्टर में बैक लगा, और जो लोग बाहर हो गए हैं आने वाली वैकेंसी से कितना वो लोग मतलब कितने पीछे चले जाओगे कोई भरोसा नहीं है। तो प्लीज़ आप लोग अगर पढ़ने का मन नहीं कर रहा हो, एक बार सोच लेना भाई कि मेरा अगर मान लो मैथ में बैक लग गया या किसी अन्य सब्जेक्ट में बैक लग गया तो फिर हम कहाँ जाएंगे। एक बैक, एक छोटी सी गलती आपका भविष्य कहाँ बदल देगी, आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आप लोग पढ़ना नहीं शुरू किए हों तो आप पढ़िए, चाहे यूट्यूब से पढ़िए, चाहे किताब से पढ़िए, चाहे हमारे चैनल से पढ़िए, चाहे जहाँ से पढ़िए, आपका सिलेक्शन होना ज़रूरी है दोस्तों। आपका एग्जाम में बैक नहीं लगना चाहिए, ये मेरा दोस्तों आपसे वादा है कि बैक नहीं लगना चाहिए। आपको पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने नहीं पढ़ेंगे तो छोटी सी गलती हो जाएगी और आप झेल जाएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं अपनी क्लास। तो क्लास में आज हम पढ़ेंगे कार्बन एवं उसकी यौगिक। तो देखो कार्बन क्या होता है और यौगिक क्या होता है। तो कार्बन आप लोग जानते हैं, कार्बन क्या होता है, एक हमारा जो है एटम है जो पाया जाता है सिक्स सी ट्वेल्व, ठीक है। कार्बन क्या होता है हमारा, ये पर्यावरण में पाया जाता है या पृथ्वी पर पाए जाने वाला एक तत्व है, ठीक। क्या है, एक तत्व है जिसका हमारा परमाणु क्रमांक होता है छः, सॉरी दोस्तों, और परमाणु भार होता है बारह। तो इतना तो आप लोग जानते होंगे, लेकिन इसके बारे में हम आप लोग केमिस्ट्री ये तो पढ़े होंगे कक्षा नौ दस में कि कार्बन क्या होता है, उसके संयोजकता कितनी होती है। थोड़ा सा और अगर हम बात कर लें तो अगर देखा जाए तो ये सब बेसिक जो केमिस्ट्री है इसमें नहीं, हम दैनिक जीवन के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ा सा बेसिक बेसिक पढ़ेंगे बस, हमारा कार्बन क्या होता है और उसके यूज यौगिक कौन कौन से होते हैं। तो देखा जाए कि पृथ्वी पर जो हमारे तत्व पाए जाते हैं, तत्व बहुत से ढेर सारे पाए जाते हैं, लोहा है, एल्युमिनियम है, टीन है, ये सभी तत्व हैं। तो उन सभी तत्वों में से एक मुख्य रूप से हमारा कार्बन, कार्बन का सबसे मुख्य रूप से पाया जाता है, उसमें कार्बन पाया जाता है। और कार्बन देखा जाए तो 118 तत्वों के आसपास है, जो, जो कि यहाँ पर 112 ही लिखा गया है दोस्तों, ये पुरानी बुक से लिखा गया है। 112 मान लो अगर, तो 112 तत्व में से लगभग बानवे तत्वों में कार्बन जो है पाया जाता है।
आप लोग पीरियाडिक टेबल देखे होंगे, उसमें 118 तत्व हैं, तो 118 में से लगभग बानवे तत्वों में कार्बन पाया जाता है। और देखा जाए तो कार्बन क्या होता है, देखिए जिसको जलाने पर काला हो जाता है ना, जो जलाने पर काली राख आती है उसी को हम कार्बन कहते हैं। देखा जाए तो ये देखिए कार्बन क्या होता है, सजीवों में, सजीव मतलब जिसमें जीव होता है, सजीव पेड़ पौधों में और या भोज्य पदार्थों में पाया जाता है। जैसे क्या होता है, सी, देखिए क्या होता है आपका C six H twelve O six, ये कुछ होता है, आप लोग जानते हैं ग्लूकोज होता है ना, तो ये ग्लूकोज में आपको कार्बन दिख रहा है। तो खाने वाले पदार्थों में जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, ग्लूकोज होता है, फ्रक्टोज होता है, इन सभी पदार्थों में हमारा क्या पाया जाता है, कार्बन पाया जाता है। तो कार्बन पेड़ पौधों में भी पाया जाता है, जीव जंतुओं में पाया जाता है और यह भोज्य पदार्थों में पाया जाता है। दूसरी बात है कि यह जो कार्बन होता है वह मुक्त रूप में भी पाया जाता है और संयुक्त रूप में पाया जाता है। मुक्त का मतलब क्या होता है, अकेला। जैसे ये कार्बन बेचारा अकेला है, ये कार्बन अकेला, ये कार्बन अकेला, ये कार्बन अकेला है, ये अकेला कार्बन हो गया, यह हमारा क्या हो गया, मुक्त रूप में अकेला पाया जाता है। दूसरी बात है कि होगी कि ये कार्बन, अब की बार ये कार्बन एक हो गया, ये एक, एक हाइड्रोजन लग जाएगा, इसके साथ एक हाइड्रोजन लग जाएगा, इसके साथ एक हाइड्रोजन लग जाएगा, इसके साथ एक हाइड्रोजन लग जाएगा। अभी आपको हम बताएंगे कि कार्बन के चार बंध बन, कार्बन जो है किसी से चार बंध बनाता है, मतलब कार्बन जो होता है चार लोगों से दोस्ती कर सकता है। दोस्ती मतलब चार लोगों से हाथ मिला सकता है एक साथ, उसके पास चार हाथ मान लीजिए होते हैं, तो ये मतलब चार बंध, चार बांड वो बना सकता है कार्बन, ठीक है। तो देखा जाए तो कार्बन मुक्त रूप से मतलब अकेला अकेला कार्बन होता है कहीं कहीं पर, और कहीं पर संयुक्त रूप से जैसे हाइड्रोजन के साथ और ऑक्सीजन के साथ मिलकर ये हमारा पाया जाता है। तो मुक्त रूप से जो कार्बन पाया जाता है वो मुख्यतः दो ही कार्बन होते हैं। कौन कौन सा, एक हीरा ग्रेफाइट, एक और इसका फुलरीन बनाया जाता है। वो ग्रेफाइट को थोड़ा हीट करके बनाया जाता है दोस्तों, फ्लोरीन, फुलरीन, ठीक है, तो वो भी पाया जाता है। तो मुक्त रूप से हमारा हो, क्या होता है, हीरा होता है और ग्रेफाइट, जिसमें कार्बन सिर्फ अकेला कार्बन ही होता है। हीरा आप लोग देखे होंगे तो हीरे और ग्रेफाइट जो पेंसिल की आती है ना, पेंसिल लिखते हैं जो आपका ब्लैक वाला, उसमें वो हमारा कार्बन ही होता है टोटल, जो ब्लैक दिखता है। तो चलिए अब आगे देखते हैं। तो दैनिक जीवन में भी कार्बन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे खनिज तेल, जो हमारा खनिज तेल होते हैं उसमें भी कार्बन होता है, पेट्रोल में भी कार्बन होता है, मिट्टी के तेल में भी कार्बन होता है, कोलतार में भी कार्बन होता है, पैराफिन मोम में भी, एलपीजी में भी कार्बन होता है, प्राकृतिक गैस में कार्बन होता है, डीजल ग्रीस, या मतलब जो दैनिक जीवन में जो हमारे चीज़ उपयोग होती हैं, उपयोगी होती हैं, सभी में हमारा कार्बन होता है। लेकिन जो पेट्रोल, मिट्टी का तेल, कोलतार, पैराफिन मोम, एलपीजी, प्राकृतिक गैस, डीजल, इन सभी में जो हमारा स्रोत होता है, तो इन सभी में जो कार्बन पाया जाता है वो हाइड्रोजन के साथ मिलकर पाया जाता है, जिससे इसको क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछेगा खनिज तेल में कौन सा कार्बन पाया जाता है, तो खनिज तेल में हाइड्रोकार्बन पाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, हाइड्रोकार्बन पाया जाता है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा।
आगे देखिए, अब हाइड्रोजन हाइड्रोजन और कार्बन मिलकर के क्या बनाते हैं, बहुत ऐसे प्रकार का वसा बनाते हैं, प्रोटीन बनाते हैं। अभी आपको बताया ना C six H twelve O six आपको बताया ना, ये क्या हमारा ग्लूकोज है, ठीक है। तो ये हमारा क्या बनाया ना भाई, ये इसमें देखो क्या बनाया, ये हमारा क्या था, कार्बन था और हाइड्रोजन था, ऑक्सीजन था। तो कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर के क्या बना लिए, ग्लूकोज बना लिए। तो यही है कि ये विभिन्न प्रकार के प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, ये खनिज लवण सभी बनाते हैं क्या, कार्बन और हाइड्रोजन मिलकर के। तो देखा जाए हमारे जो हम खाना खाते हैं उसमें भी कार्बन की मात्रा होती है। तो देखा जाए कि अगर कार्बनिक यौगिकों का देखा जाए और कार्बन का देखा जाए तो हमारे जो जीवन में सबसे महत्वपूर्ण एक इम्पोर्टेंस स्थान रखता है। अगर हमारा कार्बन नहीं होता तो शायद हम एग्जिस्ट नहीं करते। तो हमारे जीवन में सबसे महत्वपूर्ण स्थान किसका है, कार्बन का है। तो ये कार्बन के बारे में कुछ बेसिक जानकारी थी, तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया, क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। अब देखो नेक्स्ट, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि कार्बन के अपररूप क्या होते हैं। अपर रूप का मतलब ये होता है कि जैसे दो लोग हों और दोनों का जो है रासायनिक गुण, जैसे मान लो एक ये कोई चीज़ है, एक ये गोला है, एक ये गोला है, ठीक है। तो जो मिट्टी इसमें लेकर बनाई गई है वही मिट्टी इसमें लेकर बनाई गई है, ठीक है। तो लेकिन देखो इसमें इसका और इसका दोनों का रासायनिक गुण सेम है। मिट्टी दोनों ले, ले, जैसे मान लो गोला बनाया गया ये वाला, दोनों का मिट्टी में इसमें मिट्टी सेम लगाई गई, इसमें मिट्टी सेम लगाई, मतलब दोनों का रासायनिक गुण दोनों का इक्वल हो लेकिन भौतिक गुण अलग अलग हो, तो उसी को अपररूप कहते हैं। क्लियर हो गया होगा कि दो तत्व हैं, दो तत्वों के या दो पदार्थों के रासायनिक गुण समान हो गए लेकिन भौतिक गुण उनके अलग हो, अलग अलग होते हैं, उसी को हम अपररूप कहते हैं। यहाँ पर देखिए परिभाषा लिखा होगा कि कार्बन के विभिन्न रूपों का के सभी रासायनिक गुण एक समान होते हैं परंतु भौतिक गुण अलग अलग होते हैं। पदार्थ की इन गुणों को क्या कहते हैं, अपररूपता कहते हैं। अब देखा जाए कार्बन के दो अपररूप होते हैं, कौन कौन सा, एक हमारा होता है क्रिस्टलीय और एक होता है अक्रिस्टलीय। क्रिस्टलीय मतलब होता है जो कार्बन सिर्फ कार्बन से ही मिलकर बना होता है। जैसे मान लो ये कार्बन, ये कार्बन दोस्तों, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, और ये कार्बन बहुत हार्ड होता है, इसको क्रिस्टलीय कार्बन, और जहां कार्बन और हाइड्रोजन के साथ मिलकर बन जाएगा वो हमारा अक्रिस्टलीय कार्बन कहलाता है, ठीक। तो अब कार्बन हमारे दो प्रकार के हो गए, क्रिस्टलीय कार्बन और अक्रिस्टलीय कार्बन। और क्रिस्टलीय कार्बन के अंतर्गत तीन प्रकार के आते हैं। देखिए पहला हमारा आता है ग्रेफाइट, दूसरा आता है फ्लोरीन और तीसरा आता है हीरा। और इसी ग्रेफाइट के अंतर ग्रेफाइट को ही, ग्रेफाइट को आगे जो है तीन भागों में बांट दिया गया। कैसे? ग्रेफाइट को भाग बांटा गया तीन भागों में, कौन कौन सा हमारा होता है, एक हमारा होता है लकड़ी का कोयला, दूसरा होता है जांतव कोयला या जंतु का कोयला, और एक शर्करा का कोयला होता है। जांतव कोयला को दो प्रकार से बांटा गया, कौन कौन सा, एक रुधिर कोयला और एक अस्थि कोयला। तो समझ में आपको आया कार्बन के दो रूप कौन? क्रिस्टलीय रूप, अक्रिस्टलीय रूप। और क्रिस्टलीय रूप में तीन प्रकार के हो गए, ग्रेफाइट हो गए, फ्लोरीन हो गया और हीरा हो गया। तो ग्रेफाइट के तीन प्रकार हो गए, कौन? लकड़ी का कोयला हो गया, जांतव का कोयला हो गया, शर्करा का कोयला। और जांतव का कोयला दो प्रकार से, रुधिर का कोयला और अस्थि का कोयला। ये क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए अक्रिस्टलीय रूप के कितने प्रकार हो गए? अक्रिस्टलीय रूप में आपका हो गया कोयला और काजल और खनिज। और खनिज के हमारे दो प्रकार के हो गए, कौन कौन सा? एक कोक और गैस कार्बन। तो पूछा जाएगा कि कार्बन के कितने अपररूप हैं, तो कार्बन के दो अपररूप हैं, कौन? क्रिस्टलीय और अक्रिस्टलीय। और एग्जाम्पल आपसे पूछा जाएगा क्रिस्टलीय में कौन कौन से आते हैं, तो हीरा, ग्रेफाइट, फुलरिन और हीरा। और अक्रिस्टलीय में कौन कौन सा आता है? कोयला, काजल और खनिज। और पूछ लिया जाएगा, लिया जाएगा कोक जो है आपका, कोक क्या है? कार्बन का क्रिस्टलीय रूप है, अक्रिस्टलीय रूप है, आ, तो आपका हो जाएगा अक्रिस्टलीय रूप। और नेक्स्ट पूछा जाएगा कार्बन गैस कार्बन, हमारा कार्बन का क्या कौन सा अपररूप, क्रिस्टलीय अपररूप है या अक्रिस्टलीय अपररूप? तो आप लोग क्या ऑप्शन लगाएंगे? अक्रिस्टलीय अपररूप। उसी प्रकार से पूछा जाएगा यहाँ से शर्करा आपका क्या है, कार्बन का कौन सा अपररूप है, क्रिस्टलीय रूप, क्रिस्टलीय की अक्रिस्टलीय। तो एक एक यहाँ से टॉपिक से क्वेश्चन बन सकता है, आप लोग इसको थोड़ा समझ के पढ़िएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखा जाए कार्बन के यौगिक, कार्बन के यौगिक का मतलब ये हो गया कि जो कार्बन होता है वो चार लोगों से दोस्ती कर सकता है। जैसे ये कार्बन होता है ना, ये इससे भी दोस्ती करेगा, एक इधर, एक चार हाथ इसके होंगे, चार लोगों से दोस्ती कर सकता है। अब चार लोगों से दोस्ती करने के कई तरीके होते हैं। कभी-कभी ये एक जैसे एक ऐसे गोले में दोस्ती कर लेगा, कभी-कभी ये ऐसे खुले में दोस्ती कर लेगा, ऐसे ऐसे कर लेगा, ठीक है। तो इसको चेन बनाने के मतलब कार्बन जो होता है यौगिक बनाने की क्षमता रखता है, क्योंकि इसकी संयोजक क्यों बनाता है, इसके चार हाथ क्यों होते हैं, क्योंकि कार्बन की संयोजकता चार होती है दोस्तों। क्या होती है? कोई आपसे पूछे कार्बन की कितनी संयोजकता होती है, तो कार्बन की जो संयोजकता होती है चार होती है, इसीलिए वह चार बंध बनाता है। इसको क्या कहते हैं? बंध कहते हैं, बॉन्ड कहते हैं। चार बॉन्ड बनाता है वो, ठीक है, चार बंध बनाता है। तो कार्बन की संयोजकता चार होती है और चार बंध बनाता है। जैसे मान लो यहाँ एक हाइड्रोजन लगा दिए, यहाँ एक हाइड्रोजन लगा दिए, यहाँ एक हाइड्रोजन लगा दिए और यहाँ कार्बन कार्बन थी, चार बंध बना लिए। हर एक कार्बन चार बंध बनाता है। तो देखा जाए दोस्तों इसमें क्या है कि कार्बन से बनने वाले यौगिक कार्बनिक यौगिक कहलाते हैं। क्यों कार्बनिक यौगिक कहलाते हैं? क्योंकि कार्बन जो है एक दूसरे से जुड़ जाता है। क्यों जुड़ता है? क्योंकि कार्बन की संयोजकता चार होती है, वह चार चार तत्वों से जुड़ सकता है, ठीक है, और जुड़ करके वो एक लंबी श्रृंखला बना लेता है और लंबी श्रृंखला को ही हम श्रृंखलन कहते हैं। कभी-कभी पूछा जाएगा कि श्रृंखलन किसे कहते हैं, तो कार्बन के परमाणु जब जो है ढेर बड़ी, बहुत बड़ी सी श्रृंखला कोई बना लेगा तो उसी को हम श्रृंखलन कहते हैं, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। चलो अब देखो जब श्रृंखला बनाएगा तो भाई कई प्रकार से बनाएगा, हो सकता है ये बेचारा ऐसे बना ले, ये देखो ऐसे यहाँ बना ले एक कार्बन, ये आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, यहाँ पर यहाँ बनाते हैं, जैसे यहाँ देखिए, यहाँ यहाँ आपके सामने लिखा है, हो सकता है ये सीधा सीधा बना ले, ऐसे इस टाइप का बना ले, एक इस टाइप का बना ले, हो सकता है आपका ऐसे गोलम बना ले, तो अलग अलग टाइप का वो चेन बना सकता है, तो अलग अलग टाइप का चेन बना सकता है, उन्हीं चेन के आधार पर इसको बांट दिया गया, इसको बांट दिया गया कई प्रकार से। एक विवृत श्रृंखला जिस या एलिफैटिक यौगिक कहते हैं, और एक खुली श्रृंखला वाले, ठीक, जिन्हों जिन्हें एरोमेटिक कहीं कहीं कहा जाता है। अब देखो हमारा यहाँ पर क्या है, कार्बनिक यौगिक, यौगिकों का वर्गीकरण। तो कार्बनिक यौगिकों का वर्गीकरण हमारा किसके आधार पर, जो उसके बंध बनाते हैं, जो श्रृंखला बनाते हैं, उनके आधार पर कितने प्रकार से किया गया। तो उसमें पहला हम देखते हैं, पहला हमारा क्या है कि विवृत श्रृंखला या एलिफैटिक यौगिक। क्या है कि विवृत श्रृंखला या, या एलिफैटिक यौगिक, जिसको कहते हैं ओपन चेन या एलिफैटिक कंपाउंड। तो ओपन चेन या एलिफैटिक कंपाउंड का मतलब यह है कि इस श्रेणी में अणुओं का, अणुओं के जैसे कार्बन के जो अणु होंगे वो क्या होंगे, खुली श्रृंखला में व्यवस्थित होंगे। ठीक है, ये श्रृंखला एक सीधी शाखा युक्त होगी। देखो भैया यहाँ आपको दिख रहा होगा ना, ये देखो ये आपका मेथेन है, ये आपका एथेन है, एक सीधा सीधा श्रृंखला बना रहे हैं ये लोग। तो ये आपका हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा खुली श्रृंखला या विवृत श्रृंखला या एलिफैटिक यौगिक। खुली श्रृंखला वाला आएगा तो भी यही आपका सही होगा। ठीक है, तो आप ये फिगर बना देंगे। इसमें इसको कहते हैं मेथेन और इसको कहते हैं हमारा, इसको कहेंगे मेथेन और इसको कहेंगे एथेन। नेक्स्ट आपका आता है बंद श्रृंखला या क्लोज चेन कंपाउंड। तो बंद श्रृंखला वाले यौगिक कौन सा होते हैं, तो ऐसे यौगिक जिनमें कार्बन के परमाणु एक बंद श्रृंखला में, भैया बंद श्रृंखला देखो इसमें बंद श्रृंखला नहीं होगा, यहाँ कार्बन एक बैठा दो और यहाँ एक कार्बन बैठा दो, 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 सब बैठा दे रहो कार्बन, ये हमारे का बंद श्रृंखला हो गया। ये देखो गोले में बंद हो जाए, ठीक है, तो ये हमारे क्या हो जाएंगे बंद श्रृंखला वाले यौगिक। तो ये देखो ये हमारा देखा जाए, अरे ये क्या होता है, ये छल्ला दिख रहा है ना, तो क्या है कि इन यौगिकों में कार्बन परमाणु श्रृंखला एक बंद श्रृंखला के रूप में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है, तथा अन्य कार्बन या अन्य परमाणु एक चक्र छल्ले जैसी रचना का निर्माण करते हैं। भाई छल्ला बन ही रहा, देखो एक चक्र बन रहा है यहाँ पर, जैसे एग्जाम्पल में देखो यहाँ पर, ये देखो आपका यहाँ दिख रहा है, ये आपको दिख रहा है, ये छल्ले की तरह बना है, ये आपका छल्ले की तरह बना है, तो ये आपको छल्ले जैसी संरचना दिख रही है, तो ये हमारे हो जाएंगे बंद श्रृंखला श्रृंखला वाले यौगिक आपके हो जाएंगे। नेक्स्ट आपको देखा जाएगा तो नेक्स्ट अगर देखा जाए तो ये चक्रों के आधार पर दो प्रकार से बांट दिया गया, कौन कौन से, पहला देखो आपका हो जाएगा, देखो यहाँ लिखा गया है कि चक्र के आधार पर उन्हें दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। अभी आप लोग पढ़े हैं कि एक खुली श्रृंखला वाले, एक बंद श्रृंखला वाले। अब बंद श्रृंखला श्रृंखला वाले को भी दो भागों में बांट दिया गया।
क्या बांटा गया? दो भागों में। दो भागों कौन में? एक समचक्रीय आपको दिखा है, एक आगे नेक्स्ट वाला आप देखेंगे भी क्या है। तो नेक्स्ट वाला आपने पहले नंबर देखिए, पहले देखिए समचक्रीय कार्बन या समचक्रीय या कार्बन चक्रीय यौगिक। तो समचक्रीय या कार्बन चक्रीय यौगिक क्या होता है कि देखिए इसमें इस बंद श्रृंखला यौगिकों में श्रृंखला केवल कार्बन परमाणुओं की बनी होती है। इसमें क्या होता है, टोटल सिर्फ कार्बन ही परमाणु रहेंगे। समचक्रीय मतलब समान चक्र रहेंगे, मतलब इसमें कार्बन ही, कार्बन के ही अणु जुड़ेंगे और दूसरे अणु नहीं जुड़ेंगे। और ये भी दो प्रकार के हो जाएंगे। समचक्रीय कितने प्रकार के हो जाएंगे? दो प्रकार के। पहला आपका हो जाएगा एलिसाइक्लिक और दूसरा आपका हो जाएगा एरोमेटिक। अब देख लेते हैं एलिसाइक्लिक किसे कहते हैं और एरोमेटिक किसे कहते हैं। तो एलिसाइक्लिक आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है कि ए यौगिक एलिफैटिक यौगिकों से अधिक मिलते जुलते हैं। जैसे आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये आपको दिख रहा होगा, ये आपका साइक्लोहेक्सेन है, ठीक है, और ये आपका क्या है, साइक्लोपेंटेन है। ये क्या है, साइक्लोपेंटेन। तो ये हमारा दोनों, दोनों क्या होता है, एलिसाइक्लिक यौगिक कहलाता है। क्या होता है, एलिसाइक्लिक यौगिक कहलाता है। क्लियर हो गया होगा। एलिसाइक्लिक यौगिक जैसे आपका साइक्लोहेक्सेन और साइक्लोपेंटेन है। नेक्स्ट आपका आता है सेकंड वाला एरोमेटिक यौगिक। क्या है, एरोमेटिक यौगिक। तो अब देखो एरोमेटिक यौगिक में छह कार्बन परमाणु में एक चक्र अवश्य रहेगा, लेकिन इसमें मतलब देखो इनमें एक सुगंध एरोमा में देखो एरोमेटिक जो शब्द है वो एरोमा से मिलकर बना है और एरोमा का मतलब होता है सुगंध। और ऐसे यौगिक जिनसे क्या होता है, एक सुगंध आता है, उनको एरोमेटिक यौगिक कहते हैं। इनमें दोस्तों अलग अलग कहीं ना कहीं कुछ बॉन्ड दिया रहता है और इनमें हमारा जो आता है इसको हम बेंजो बेंजीनिक या बेंजोनोइड नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, बेंजोनोइड नाम से जाना जाता है। जैसे देखिए आपका यहाँ दिख दे रहा है, ये आपका हो जाएगा बेंजोनिक, बेंजीनिक दोस्तों, क्या हो जाएगा, बेंजीनिक। यही आपका होता है, क्या होता है आपका एरोमेटिक। एरोमेटिक का मतलब आपसे कभी कभी पूछा जाएगा तो एरोमेटिक एरोमा शब्द से मिलकर बना है और इसका मतलब होता है सुगंध आना, ठीक है। तो जहां से सुगंध आता है उसी को हम कहते क्या कहते हैं, एरोमेटिक यौगिक कहते हैं। तो क्लियर हो गया होगा आपको। तो अब देखिए ये आपका यहाँ तक आपका क्लियर हो गया है। तो आपका हो गया, देखिए क्रिस्टलीय आपका पूरा क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। देखिए आपका क्या होगा, समचक्रीय यौगिक में आपका एलिफाई समचक्रीय यौगिक जो आपका था उसमें था एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक, दोनों क्लियर हो गया। देखिए समचक्रीय में आप पढ़े थे कि एलिसाइक्लिक, एलिसाइक्लिक में क्या होता है, जो एलिफैटिक यौगिकों से मिलकर बने होते हैं, जैसे साइक्लोहेक्सेन और साइक्लोपेंटेन। और आपका इसमें कौन सा, ये नेक्स्ट वाला जो अभी आप पढ़े हैं, जैसे ये हेडिंग जो आप पढ़े हैं एरोमेटिक यौगिक। एरोमेटिक का मतलब एरोमेटिक जो होता है एरोमा शब्द से मिलकर बना है, और एरोमा शब्द का मतलब होता है कि इसमें क्या होगा कि कार्बन में क्या होगा, इसमें क्या होगा, एक स्मेल आएगी, महक टाइप का आएगी। और इसमें थोड़ा सा दोस्तों मिस्टेकिंग ये हो गया है कि यहाँ पर आपका डबल बॉन्ड रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर आपका डबल बॉन्ड रहेगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड, क्योंकि अगर ऐसे डबल बॉन्ड नहीं रहेगा तो कार्बन की संयोजकता चार नहीं पूरी हो जाएगी, क्योंकि दो इधर से हो जाएगा, एक इधर से एक इधर, चार होनी चाहिए। तो चार संयोजकता के लिए यहाँ पर डबल बॉन्ड होना जरूरी है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही पढ़ेंगे। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में आपका शुरू करेंगे आपका नेक्स्ट जो आपका नेक्स्ट वाला था क्या था, विषम चक्रीय यौगिक, ठीक है। तो कार्बन की विषम चक्रीय यौगिक को पढ़ेंगे, जिसमें अब देखिए समचक्रीय में क्या था, कार्बन थे सब सब तरफ से, लेकिन विषम चक्रीय यौगिक में क्या हो जाएंगे, उसमें कार्बन की जगह पर एक नाइट्रोजन लगा दिया जाएगा, एक ऑक्सीजन लगा दिया जाएगा, एक कुछ लगा दिया जाएगा, तो वो आपका विषम चक्रीय यौगिक हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों वीडियो को, दोस्तों अब इस वीडियो को दोस्तों के पास जरूर शेयर करिए ना, जो लोग नहीं पढ़ रहे हैं कम से कम उनके पास शेयर करिए, कम से कम वीडियो देख कर हो सकता है उससे Motivation आए, लोग उससे पढ़ें और समझें। तो दोस्तों अगर आप भी नहीं पढ़ रहे हो, वीडियो आपने आज देखा हो तो आप अपना किताब उठाइए, किताब ना हो तो कमेंट करिएगा, पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, वहाँ से पीडीएफ से पढ़िए, क्योंकि पेपर आपका होगा। और गलती से अगर एक बैक लग गई ना तो समझ लीजिए बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। दोस्तों मेरा आपसे यही एक उम्मीद है कि आप लोगों का बैक ना लगे, आप लोग अच्छे नंबर से पास हो जाएं, जिससे आने वाले भर्ती में आप लोग एलिजिबल रहें। तो दोस्तों उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इसका तो पीडीएफ जो है आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा, वहां पर जाकर के इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, पीडीएफ को एक बार रिवीजन कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा पूरा। अभी देखिए कल ये टॉपिक पूरा हो सकता है कंप्लीट कर दिया जाएगा, इसके बाद कल एक आध दो वीडियो और आएगी। अब दोस्तों वीडियो रेगुलरली आकर के आपका धीरे धीरे टॉपिक कंप्लीट कर दिया करा दिया जाएगा, क्योंकि आपका पेपर होगा। दोस्तों एक बार मैंने भी सोचा था कि हो सकता पेपर ना हो, तो थोड़ा सा और हेल्थ प्रॉब्लम थी, इसीलिए वीडियो थोड़ा लेट कर दिए थे, लेकिन आपका वीडियो अब रेगुलरली आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इसको अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा दोस्तों, और वीडियो में आए हैं अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों क्योंकि मैं बार बार नहीं कहता हूँ सब्सक्राइब करने के लिए, हर वीडियो में नहीं, कभी कभी कह दे, कभी कभार कह देते हैं, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा खुद से। अगर आप लोग पुराने होंगे तो थोड़ा शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को, और नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों पढ़ाई जारी रखिए, पढ़ाई के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है अपने जीवन में आगे बढ़ने का। अगर पढ़ाई आपने छोड़ दिया तो समस्या आपके आगे आ जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।